नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जसवीर और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे महिंद्रा की एक्सयूवी और ये X U V three double O और थ्री डबल ओ का भी ये है W8 optional model, मतलब सबसे टॉप मॉडल। इसमें क्या क्या फीचर मिलते हैं, क्योंकि ये इंडिया की सबसे ज़्यादा safest car है, तो किस वजह से इतनी safest है तो वो सभी हम बात इस वीडियो में करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ और वो वीडियो आपसे मिस ना हो। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके इंजन ऑप्शन के बारे में। तो इसमें 1.5 लीटर का ये डीजल वेरिएंट है, तो डीजल वेरिएंट में आपको 1.5 लीटर का इंजन मिलता है, जिसमें कि आपको 115 bhp की पावर और 300 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। तो 300 न्यूटन मीटर बहुत ज़्यादा है अपने सेगमेंट में। बाकी सभी गाड़ियों में आपको 215 220 तक ही देखने को मिलेगा, बाकी 200 तक भी आपको देखने को मिल जाएगा डीजल होने के बावजूद भी, लेकिन इसमें 300 न्यूटन मीटर है, तो इस वजह से जो इसकी जो राइड है, जो मतलब ड्राइविंग प्लेजर है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और डीजल का पूरा फील ये इसमें देता है। अब बात कर लेते हैं इसके एक बार फ्रंट से। तो फ्रंट में आप मैं आपको दिखा देता हूँ कि फ्रंट में हमें क्या-क्या मिल जाता है। तो फ्रंट में अगर बात करें तो ये ऐसी इसके हेडलैम्प्स हमें देखने को मिलते हैं। तो इसमें लो बीम के लिए है प्रोजेक्टर और हाई बीम के लिए इसमें नॉर्मल रिफ्लेक्टर दिया हुआ है, और जो प्रोजेक्टर है वो आपको हेलोजन ही इसमें देखने को मिलेगा। बाकी ये पूरे डीआरएल हैं, डीआरएल और नीचे यहाँ दिया हुआ है इसमें फॉग लैम्प। ये आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा ऑटो फंक्शन के साथ, और इसके साथ साथ ही आपको फॉलो मी हेडलैम्प फंक्शन के साथ ये आने वाला है। फ्रंट ग्रिल की बात करें तो ग्रिल में यहाँ ये क्रोम इंसर्ट दिए हुए हैं, और बाकी अगर कंप्लीट लुक की बात करें तो ऐसा कुछ ये कंप्लीट लुक इसमें आपको देखने को मिलेगा। हेडलैम्प्स में ही वहाँ इंडिकेटर इंटीग्रेटेड किए हुए हैं। अब चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल में। तो साइड की अगर बात करूं तो जो मुझे इसका सबसे अट्रैक्टिव पार्ट लगा वो है इसके जो अलॉय व्हील्स हैं। एक तो इसको ये आपको डायमंड कट में मिल जाएंगे और उसके बाद ये आपको दो सौ पंद्रह आर सत्रह मतलब सत्रह इंच के आपको अलॉय व्हील यहाँ देखने को मिलने वाले हैं। बाकी सभी गाड़ियों में सोलह इंच के आते हैं और टॉप मॉडल में ये सिर्फ सत्रह इंच के हैं, लेकिन इसकी जो प्रोफाइल और जो इसका अगर मैं आपको दिखाऊंगा प्रोपोर्शन है बॉडी के साथ, वो काफ़ी ज़्यादा शानदार है। वहीं अगर बात करें इसमें नीचे पूरी बॉडी क्लैडिंग दी हुई है और व्हील आर्चेज के ऊपर व्हील आर्चेज के ऊपर भी एक क्लैडिंग दी हुई है, जिससे कि पूरा कंप्लीट इसे एस यू वी से लुक मिलता है। अगर अब देखें इसका जो ओ आर वी एम है तो ओ आर वी एम में आपको इंटीग्रेटेड इंडिकेटर मिलेंगे, वाइपर यहाँ नॉर्मल मिलेंगे, लेकिन ये ऑटो वाइपर फंक्शन के साथ आता है। अगर बात ये है इसका फ्यूल लिड, तो फ्यूल लिड जो फ्यूल कैपेसिटी है इसके बयालीस लीटर है, तो बयालीस लीटर आपको यहाँ इसमें जो फ्यूल कैपेसिटी है वो आ जाएगी। पीछे w8 की ये बैजिंग, यहाँ X U V three double O की बैजिंग, यहाँ दिया हुआ है इसमें नीचे कैमरा, यहाँ ये महिंद्रा की बैजिंग है, पीछे यहाँ वाइपर, डिफॉगर और वॉशर।
तो वॉशर वगैरह देखने को मिल जाएगा। ये हाई माउंट स्टॉप लैंप और उसके ऊपर दिया हुआ है शार्क फिन एंटीना। इसके साथ साथ ही ये दी हुई है रूफ रेल्स। तो रूफ रेल्स इसमें आपको पियानो ब्लैक कलर की देखने को मिलेंगी, तो जो कि काफ़ी अंदर अच्छी लगती हैं। और एक चीज़ और है कि इसमें ये आपको स्पॉइलर मिलता है, तो स्पॉइलर सिर्फ और सिर्फ w8 optional जो मॉडल आता है उसी में आपको देखने को मिलेगा, उसके अलावा ये देखने को नहीं मिलेगा। अगर रियर टेल लैम्प्स की बात करें तो रियर टेल लैम्प्स आपको मिलेंगे देखने को, तो एलईडी वाले ये रियर टेल लैम्प्स हैं। और नीचे जो सेंसर दिए हुए हैं, तो नीचे सेंसर हमें सिर्फ दो दिए हुए हैं यहाँ सेंसर, वैसे नॉर्मली चार होते हैं लेकिन इसमें सिर्फ दो सेंसर देखने को मिलेंगे। तो यहाँ से आप इसे ओपन करने के लिए, ओपन करने के बाद जो इसमें जो सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक मुझे लगता है कि इसकी जो बूट स्पेस है ना वो काफ़ी ज़्यादा कम है, दो सौ सत्तावन लीटर का ही बूट स्पेस है, मतलब एक हैचबैक के बराबर। तो ये ऐसा इसका कुछ बूट स्पेस। तो बूट स्पेस में अगर नीचे बात करें तो यहाँ ये टायर मिल जाएगा आपको और बाकी टूल किट। और इसके साथ साथ ही एक चीज़ और है कि आप इसके जो बूट है ना उसे एडजस्ट कर सकते हो। अभी जैसे सबसे लोएस्ट पॉइंट पे लगा हुआ है और इसके बाद आप इसे यहाँ से निकाल के इसे ऊपर वाले इस पॉइंट पे भी इसे लगा सकते हो। पार्सल ट्रे इसमें चाहे आप बेस वेरिएंट लो या top end variant, parcel tray नहीं मिलेगी, एसेसरीज़ का पार्ट है, तो पार्सल ट्रे का भी ऑप्शन इसमें नहीं है। बाकी सीट आपको थर्टी सेवेंटी स्प्लिट मिल जाएंगी, तो यहाँ से आप इसे पुल करके एक पोर्शन को अगर आप चाहो तो इसे डाउन कर सकते हो। और जो हेड रेस्ट है वो दोनों ही इसमें एडजस्टेबल दिए हुए हैं। अब इसमें बात करता हूँ कि यहाँ ये दिया हुआ है कि you are following the India safest vehicle, और यहाँ ये जो ग्लोबल एन कैप है जो उसकी रेटिंग है वो यहाँ पब्लिश की हुई है इन्होंने, महिंद्रा ने, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि ये अब तक की सबसे safest car है जिसमें कि जो ड्राइवर है उसे फाइव स्टार और जो बाकी पैसेंजर हैं उनके लिए फोर स्टार इसे सेफ्टी रेटिंग मिली है, जो कि अब तक की सबसे बेस्ट है। तो ये ऐसी क्यों है? क्योंकि इसमें सात एयरबैग आपको मिलते हैं, जिसमें कि आपको फ्रंट में दोनों एयरबैग जो बाय डिफ़ॉल्ट हैं सभी गाड़ियों में, उसके अलावा कर्टेन एयरबैग्स मिल जाते हैं। कर्टेन एयरबैग के अलावा ड्राइवर साइड पे नी एयरबैग भी मिल जाता है। उसके अलावा जो सेफ्टी फीचर हैं उनमें A B S, E B D, brake assist, hill hold assist, hill control descent, ये सभी फीचर मिल जाते हैं। तो इसकी वजह से ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा सेफ़ हो जाती है। और इसकी जो सबसे अच्छी चीज़ एक और है कि इसके जो रियर व्हील है उसमें भी आपको डिस्क यहाँ देखने को मिलने वाली है। तो यहाँ ये रियर जो टायर है इसमें भी आपको डिस्क देखने को मिल जाएगी। अब चलते हैं एक बार इसके अंदर और अंदर दिखाता हूँ। उससे पहले देख लेते हैं इसकी की। तो की कुछ ऐसी देखने को मिलेगी, मतलब महिंद्रा की जैसी सभी गाड़ियों में मिलती है, ऐसी स्कॉर्पियो मिलती है, ऐसी थार में, तो और ऐसी ही इसमें की देखने को मिलेगी। लॉक अनलॉक और उसके बाद बीच में दिया हुआ है बूट होल्ड, बूट ओपन के लिए। अब चलते हैं एक बार इसके अंदर और देखते हैं कि अंदर इसमें क्या-क्या फीचर हैं।
अब हम आ गए इसके अंदर, तो अंदर जो इसमें इंटीरियर है वो आपको ड्यूअल टोन में मिलेगा, ब्लैक और यहाँ नीचे बेज। इसके अलावा बेज भी क्या, मैं इसे थोड़ा क्रीमिश कलर ही कहूँगा, लेकिन जो इसके डोर हैंडल्स हैं वो आपको मिलेंगे यहाँ देखने को इसमें पियानो ब्लैक। यहाँ इसमें ये आप देख पा रहे हो तो पियानो ब्लैक इसमें जो हैंड रेस्ट होता है वो इसमें कंप्लीट पियानो ब्लैक। यहाँ लेदर की फिनिशिंग जो कि बहुत बढ़िया है। और यहाँ इसमें मिल जाएगा स्पीकर, और स्पीकर के अलावा फ्रंट में दिया हुआ ट्विटर। पीछे सिर्फ आपको दो स्पीकर मिलेंगे, आगे आपको स्पीकर और ट्विटर, मतलब टोटल छः स्पीकर इसमें मिलने वाले हैं। वहीं बात करूँ अगर इसके कंट्रोल्स की, तो यहाँ से आप इसके लॉक अनलॉक इसे कर सकते हो और यहाँ से आप जो इसके ग्लासेस हैं उन्हें कंट्रोल कर सकते हो। ये इसका फ्रंट और रियर दोनों के लिए कंट्रोल्स दिए हुए हैं, ये पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं और ड्राइवर साइड इसमें ऑटो का ही फंक्शन आता है। इसके अलावा अगर आपको ओ आर वी एम एडजस्ट करने तो उसका कंट्रोल आप यहाँ से कर सकते हो। साइड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से आपको स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन, यहाँ से जो रियर पार्किंग सेंसर उन्हें ऑन ऑफ करने का फंक्शन, ये ट्रैक्शन कंट्रोल और इसके अलावा ये हेडलाइट लेवलर। अगर बात करें इसकी तो ये इसका एसी वेंट है, इस पर भी पियानो ब्लैक फिनिश दी हुई है और यहाँ से आप इसे एडजस्ट कर सकते हो। और इसके ऊपर भी ये छोटा सा वेंट दिया हुआ है। ये इसका ऐसा कुछ स्टीयरिंग व्हील है, तो स्टीयरिंग व्हील हमें मिलता है इसमें लेदर रैप के साथ, और लेदर रैप के साथ इसमें पूरा सिल्वर फिनिश दिया हुआ है। तो सिल्वर फिनिश की वजह से ना ये इसकी लुक बहुत शानदार हो जाती है। अभी आप देख पा रहे हो कि ये बिल्कुल ऐसे जैसे ब्रश्ड मेटल होता है ना, तो ऐसी कुछ इसकी फील है। और यहाँ ये वॉल्यूम प्लस माइनस, यहाँ से कॉल कनेक्ट डिसकनेक्ट, ये यहाँ से आप मोड चेंज कर सकते हो। वहीं बात करें यहाँ से आप वॉइस रिकॉग्नाइजेशन और यहाँ से क्रूज़ कंट्रोल और उसके सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। बीच में हॉर्न पैड है और इसके साथ साथ ही अगर सेंटर में देखें तो यहाँ ये अपना मिल जाता है म्यूज़िक सिस्टम। म्यूज़िक सिस्टम जो इसका पुश बटन है वो लेफ्ट साइड में नी के पास दिया हुआ है। अब बीच में देख लेते हैं ये इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम। इंफोटेनमेंट सिस्टम इसमें काफ़ी ठीक ठाक है। बाकी अभी से थोड़े से अपग्रेड की ज़रूरत है क्योंकि ये थोड़ा सा अब पुराना दिखने लगा है, लेकिन हाँ अभी जो नया अपग्रेड आएगा तो उसमें ये शायद इसे महिंद्रा रिजॉल्व कर देगी। लेकिन जो इसका बाकी टच एंड फील है वो काफ़ी अच्छा है। आप इसे टच करोगे तो आपको कहीं भी ऐसा महसूस नहीं होगा कि ये इसकी क्वालिटी डाउन है। तो एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले का भी इसमें आपको देखने मिल जाएगा, लेकिन वायर्ड आपको कनेक्शन मिलेगा तो आपको वायर के थ्रू आप इसे कनेक्ट कर सकते हो। क्वालिटी बहुत शानदार है और इसके साथ साथ ही यहाँ साइड में दी हुई पूरी फिनिशिंग पियानो ब्लैक की, यहाँ से इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। ये बाकी पूरे कंट्रोल्स टच का मैंने आपको बता ही दिया, काफ़ी शानदार है। और यहाँ से ये डिफॉगर आप कर सकते हो ऑन ऑफ। यहाँ से जो पैसेंजर एयरबैग है उसे आप ऑफ कर सकते हो। ये पैसेंजर एयरबैग है इस वजह से कि अगर आपका बारह साल से छोटा बच्चा अगर किसी कंडीशन में आपको आगे बिठाना पड़ रहा है तो आप ये एयरबैग बंद कर दो, क्योंकि एयरबैग की वजह से जान भी जा सकती है। ये बीच में हैजार्ड लैंप का बटन, यहाँ से आप ट्रिप वगैरह रीसेट कर सकते हो। और ये है इसका जो स्टेयरिंग है, तो स्टेयरिंग में इसमें तीन मोड आते हैं, तो स्टेयरिंग मोड चेंज करने के लिए आपको यहाँ बटन दिया हुआ है। बाकी ऑटो एसी, ऑटो एसी के अलावा ये सारे function, dual climate zone AC इसमें आता है, तो आप लेफ्ट और राइट का दोनों अलग अलग सेट कर सकते हो, जैसा कि अभी आप इसमें देख भी पा रहे होंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ।
यहाँ आप देख पा रहे होगे 23.5 और 23.5। अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा एसी जो मेरे साइड का टेम्परेचर है वो 18 रहे और जो को पैसेंजर को पैसेंजर है अगर वो 24 पे रखना चाहता है तो दोनों का अलग अलग ये मेंटेन हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ से आप इसकी मेमोरी सेट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ से टेम्परेचर कम ज़्यादा के लिए लेफ़्ट साइड के लिए और राइट साइड के लिए ये अलग है, ये मोड है, इसने इन्हें आप चेंज कर सकते हो। और यहाँ से एयर सर्कुलेशन के लिए ऑटो एसी का फंक्शन है, तो यहाँ से एसी ऑन होगा और यहाँ से ऑटो। बाकी फ़ैन की स्पीड आपको कम ज़्यादा करनी है तो ये पूरा रोटेटरी डायल दिया हुआ है, तो इसके थ्रू आप कर सकते हो। ये सारी डिस्प्ले आपको मिलेगी इसके अंदर, यहाँ ये पूरी डिस्प्ले आपको इसके अंदर मिल जाएगी, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। और इसके अलावा आपको मिल जाएगा यहाँ नीचे मोबाइल होल्डर, मोबाइल होल्डर और इसमें इल्यूमिनेशन दी हुई है, तो इल्यूमिनेशन की वजह से ना ये बहुत ज़्यादा शानदार हो गया यार, क्योंकि नहीं तो फिर अंधेरे में ही हाथ मारते रहो, तो उससे अच्छा है कि यहाँ आपको ये मिल जाएगा मोबाइल रखने के लिए जगह। और ये है ट्वेल्व वोल्ट की पावर सप्लाई। इसके बाद अगर गियर नॉब की बात करें तो सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ही आती है, तो सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का ऐसा आपको गियर नॉब मिलेगा। बीच में हैंड रेस्ट है, तो हैंड रेस्ट ये स्लाइडेबल तो नहीं है, लेकिन हाँ काफ़ी डीप है, मतलब काफ़ी सारा सामान आप इसमें रख सकते हो। और इसके साथ साथ ही यहाँ दिए हुए हैं इसमें दो ग्लास होल्डर, ये अपना ब्रेक लीवर। वहीं अगर दूसरी तरफ की बात करें, साइड में अगर बात करें तो ऐसी इसकी कंप्लीट आपको लुक मिलेगी। स्पीकर की जो माउंटिंग है वो नीचे की बजाय ऊपर दी हुई है और नीचे यहाँ ग्लास होल्डर दिए हुए हैं। दो अलग अलग आप बोतल रख सकते हो, आगे छोटी और पीछे थोड़ी बड़ी, और बाकी पूरा मैप पॉकेट दिया हुआ है। और यहीं बात करें अगर इसकी तो ग्लव बॉक्स में भी आपको इल्यूमिनेशन मिल जाएगा। इल्यूमिनेशन के साथ साथ ही यहाँ भी जगह दी हुई है, अगर आप चाहते हो कि कोई ऐसी चीज़ है जो कि गिरे ना तो आप इसमें यहाँ भी रख सकते हो, और बाकी इल्यूमिनेशन के साथ ही ये इसे और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देता है। यहाँ अगर जो भी को पैसेंजर बैठा तो उसके सामान रखने के लिए मोबाइल है, वॉलेट है, या और भी कोई छोटा मोटा कोई न्यूज़पेपर है, तो उन सब चीज़ के लिए यहाँ आपको जगह मिल जाएगी। बाकी ऐसा इसका कंप्लीट डैशबोर्ड का लुक है। अब बात कर लेते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर से पहले देख लेते हैं तो लाइट के और इंडिकेटर के कंट्रोल आपको राइट साइड मिल जाएंगे। और वहीं अगर बात करें वाइपर्स की तो फ्रंट और रियर वाइपर के कंट्रोल आपको लेफ्ट साइड में। ये ऐसा इसका कुछ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसमें आपको जो टैकोमीटर है वो आपको मैनुअल देखने, एनालॉग देखने को मिलेगा, और सेम विद स्पीडोमीटर वो भी एनालॉग है। इसके बाद बीच में दी हुई है एम आई डी, तो एम आई डी में हमें काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं जिन्हें हम यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। ये अभी बाहर का टेम्परेचर दिखा रहा है, यहाँ से आप इसकी जो क्लस्टर सेटिंग है उन्हें कर सकते हो। और यहाँ से पूरी ट्रिप की है कि भाई एवरेज स्पीड हमारी इस ट्रिप में क्या रही है, कितना टाइम लगा है इसमें, और बाकी यहाँ ऊपर आपको ये पूरा दिखाता रहेगा टाइम। और इन्हें आप चेंज करने के लिए इस बटन का यूज़ करोगे, यहाँ दिया हुआ ये बटन।
तो यहाँ से trip B, distance to empty, तो अभी जितना फ्यूल है तो उसके हिसाब से कितनी चल जाएगी वो सभी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ मिल जाएंगी। डिजिटल अगर आपको स्पीड चाहिए तो उसका भी ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इसमें दी हुई हैं। और उसके अलावा जो इसका कलर है वो काफ़ी स्पोर्टी दिया हुआ है, बीच में ऑरेंज है और बाकी जो पूरी आउटर लाइन है वो पूरी रेड दी हुई है। अब देख लेते हैं इसका I R V M. तो ये आपको मिलेगा क्रोमेटिक, तो ये आपको ऑटो फंक्शन के साथ मिलेगा, तो इसे आपको एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद एडजस्ट हो जाएगा। अब दिखा देता हूँ मैं आपको। तो जो ड्राइवर साइड पे आपको जो मिलेगा सनवाइज़र, तो उसमें आपको एक टिकट होल्डर और इसके साथ साथ ही नीचे आपको मिरर मिल जाएगा। इसके बाद सनग्लास होल्डर मिल जाएगा आपको इस वेरिएंट में। यहाँ ये सनग्लास होल्डर दिया हुआ है और ये लाइट, लाइट जलाने के लिए आपको लाइट प्रेस नहीं करनी, अलग से बटन दिए हुए हैं। और इस वेरिएंट में हमें sunroof भी मिलता है, तो sunroof ओपन करने के लिए यहाँ से ये बटन दिया हुआ है। तो sunroof के लिए जो नीचे वाली लिड है ये आपको मैनुअली हाथ से खोलनी पड़ेगी। उसके अलावा यहाँ से इस बटन से आप इसे ओपन कर सकते हो। और यहाँ ये माइक दिए हुए हैं इसमें ऊपर, तो जिससे कि अच्छी आवाज़ जा सके। अगर को पैसेंजर साइड की बात करें तो यहाँ इसमें मिल जाएगा आपको टिकट होल्डर और यहाँ मिरर। बाकी लाइट का फंक्शन इसमें दिया हुआ है, तो लाइट अगर आप चाहो तो इसमें लाइट जला सकते हो। और बाकी जो मैं बता रहा था कि इसमें जो six air seven air bags आते हैं, तो एक एयर बैग आपको यहाँ मिलेगा जो कि नी एयर बैग है, ठीक है। और बाकी जो साइड एयर बैग हैं, जो कर्टेन एयर बैग हैं, उनका निशान आपको यहाँ मिल जाएगा। बाकी फ्रंट में तो सभी गाड़ियों में आते हैं, तो ये पूरा फ्रंट का इसका लुक है। अब चलते हैं, अभी मैं इसे अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ और दिखाता हूँ कि रियर में एक चीज़ और है। रियर में जाने से पहले आपको दिखा देता हूँ कि इसके जो इनसाइड डोर हैंडल्स हैं वो आपको क्रोम फिनिश के साथ मिलेंगे। तो ऐसे ये लॉक करने के लिए, और सेम विद जब हम गाड़ी को अनलॉक करते हैं तो उसके लिए, तो ये सभी क्रोम फिनिश में मिलेंगे। अब चलते हैं एक बार पीछे। एक चीज़ और दिखा देता हूँ आपको कि यहाँ इसमें रिफ्लेक्टर दिए हुए हैं। सपोज़ अगर आप ये खिड़की खोलते हो तो पीछे से अगर कोई गाड़ी आती है तो उसकी लाइट पड़ने से उसे पता चल जाएगा कि आगे कोई गाड़ी खड़ी है। और रिक्वेस्ट सेंसर भी इसमें दिया हुआ है ड्राइवर साइड पे। और इसके जो ए बी सी पिलर हैं, जो ए पिलर है वो आपको मिलेगा ग्लॉस में, और जो बी और सी, बी पिलर आपको मिलेगा मैट फिनिश के साथ, और जो सी पिलर है वो भी आपको इसमें कंप्लीट ग्लॉस के साथ मिल जाता है। अब बैठते हैं इसके रियर में, और रियर में दिखाता हूँ कि आपको कितना स्पेस है। चीज़ और दिखा देता हूँ कि रियर में भी आपको यहाँ जो हैंड रेस्ट है इस पर आपको लेदर की फिनिश, और यहाँ ये स्पीकर दिए हुए हैं। इनसाइड डोर हैंडल ये क्रोम है, और यहाँ ये पियानो ब्लैक फिनिश, और इसके साथ ये पावर, ये पावर विंडो के कंट्रोल, नीचे एक लीटर की बॉटल होल्डर, और ये यहाँ जगह दी हुई है। अब इस वेरिएंट में हमें जो मिल जाती है कि जो कंप्लीट लेदर अपहोल्स्ट्री मिल जाती है देखने को। तो ये कंप्लीट लेदर अपहोल्स्ट्री जो आपको कंपनी से आएगी। यहाँ जो इसकी बैक है वो कंप्लीट प्लास्टिक की दी हुई है और इसके साथ साथ ही यहाँ ये वायर्स हैं जो जो कि मैगज़ीन होल्डर, जिन्हें कि आप अपनी जो बॉटल है, मैगज़ीन है, कोई न्यूज़पेपर है, वो सभी आप इसमें यहाँ डाल सकते हो। अगर इनकी बात करें तो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं इसमें और एडजस्टेबल भी तीनों ही मिलेंगे आपको ये रियर में, तो तीनों ही एडजस्टेबल हेडरेस्ट और इसके अलावा यहाँ ये मिल जाएगा आर्म रेस्ट। तो आर्म रेस्ट की हाइट भी काफ़ी ठीक है और इसके अलावा इसमें दो मिल जाते हैं कप होल्डर्स। अब देख लेते हैं इसका कंफर्ट। तो इसका अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है और उसके बाद भी इसमें जो स्पेस है वो काफ़ी ठीक मिल जाती है, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड आपको फील होगा। और इसके बाद जो इसमें नीचे जगह देखने को मिल जाएगी जिसमें आप आराम से इसे रेस्ट कर सकते हो। रिक्लाइन एंगल बहुत शानदार है इसका और इसमें रियर में तो एसी नहीं मिलता, लेकिन इसका एसी नॉर्मली ही काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। और अगर रियर में बैठने के बाद देखें तो यहाँ आपको लाइट मिल जाएंगी और तीन साइड इसमें मिल जाएंगे ग्रैब हैंडल्स। और अगर रियर से मैं आपको दिखाऊं तो ऐसा इसका कुछ जो डैशबोर्ड का लुक है वो देखने को रहेगा। बाकी इसमें आराम से दो बंदे तो आराम से बैठ के जा सकते हैं, तीन बंदे भी आराम से बैठ सकते हैं, क्योंकि जो बीच में ये जो टनल है ये काफ़ी ज़्यादा नीचे दी हुई है इसमें। और नीचे भी क्या है, जो बीच में काफ़ी चौड़ी दी हुई है, तो अगर जो बीच में बैठने वाला कोई छोटा बंदा है या कोई भी है तो आराम से इस पर पैर टेक सकता है। मतलब ना तो बहुत ज़्यादा ऊंची है और वैसे भी इसे फ्लैट दी हुआ है, तो परेशानी नहीं होने वाली किसी भी तरह की। तो ये था इसका कंफर्ट की बात। तो दोस्तों ये थी video Mahindra X U V three double O W eight optional की। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।